laxakar. हिंदू धर्म में navratri का विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि navratri में जो भी भक्त पूरे नौ दिन तक विधि विधान के साथ मां दुर्गा के सभी नौ रूपों की आराधना करता है, उनकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। आइए पंडित के.ऐ.दुबे पद्मेश जी से समझते हैं navratri का आध्यात्मिक और व्यवहारिक महत्व।
नमस्कार। Padmesh institute of Vedic sciences की ओर से के.ऐ.दुबे पद्मेश का प्रणाम। मनुष्य के लिए स्वस्थ रहना प्रारंभ से ही बहुत महत्वपूर्ण माना गया। अधिकांश पर्व और त्योहारों का जो उल्लेख मिलता है वो आपके जीवन की रक्षा के लिए मिलता है। कैसे आप स्वस्थ रहें, कैसे आप, आपका शरीर बीमारियों से लड़ने के सामर्थ्य रखे। भारत में छह ऋतुएं हैं: वर्षा, शरद, हेमंत, शिशिर, बसंत और ग्रीष्म। जब ऋतु का परिवर्तन होता है तो शरीर में भी एक प्रकार के परिवर्तन होते हैं। कभी शरीर में कफ की वृद्धि हो जाती है, कभी वायु की वृद्धि हो जाती है, और कभी पित्त की वृद्धि हो जाती है, जिससे अनेक रोग उत्पन्न होते हैं। मनीषियों ने इनसे बचने के लिए एक सुगम रास्ता निकाला कि अगर शरीर और मन को स्वस्थ रखना है तो एक ही विकल्प है, वो है व्रत। कई लोगों के मन में व्रत और उपवास एक ही बात लगती है, बहुत बारीक अंतर है। व्रत में आप खा सकते हैं, कुछ व्रत नक्त व्रत है जो तारा निकलने के उपरांत या सूर्यास्त होने के उपरांत आप भोजन ग्रहण कर सकते हैं, वो नक्त व्रत कहलाते हैं। कुछ व्रत लगातार कई दिनों के होते हैं और उपवास में आप कुछ भी नहीं ले सकते, इतना अंतर है।
सात अक्टूबर से नवरात्र प्रारंभ हो रही है। इन्हें कहते हैं शारदीय नवरात्र। शरद ऋतु के प्रारंभ होने पर, और शरद ऋतु कब प्रारंभ होती है? वर्षा विगत शरद ऋतु आई है। वर्षा ऋतु जब समाप्त होती है तो शरद ऋतु प्रारंभ होती है। तो वर्षा की तमाम प्रकार की जो गंदगी है, उस गंदगी से तमाम प्रकार के कीटाणु, बैक्टीरिया आपके शरीर को प्रभावित करते हैं। कहीं डेंगू होता है, कहीं मलेरिया होता है। तो ये जो संधिकाल है, ये संधिकाल आपके जीवन के लिए घातक हो जाती है। सदियों पूर्व हमारे मनीषी और महात्माओं ने उसके लिए विकल्प निकाला और वो विकल्प है शारदीय नवरात्र। शारदीय नवरात्र में नौ रात्रियां होती हैं। कभी तिथि के घटने या बढ़ने से नवरात्रि में अंतर हो जाता है। एक दिन घट सकती है, एक दिन बढ़ सकती है। वैसे सामान्यतः नवरात्रि व्रत करना चाहिए। कई लोग अपनी परंपराओं के अनुसार सात दिन के बाद अष्टमी के दिन व्रत का विसर्जन कर देते हैं, हवन करते हैं। कुछ लोग नवमी को करते हैं और जो लोग पूरी तरह से पालन करते हैं वो नवरात्र के यानी विजयादशमी के दिन मूर्ति का विसर्जन करते हैं और कन्या भोज दान दक्षिणा के पश्चात भोजन ग्रहण करते हैं। ये आपकी अपनी परंपराएं हैं, आपके वंश की, आपके गुरु के द्वारा दी गई परंपराएं हैं। लेकिन शास्त्र कहता कि नवरात्रि है, यानी नवरात्रि का व्रत है, नवरात्रियों को व्रत करना होगा। आज से सवा पाँच हजार वर्ष पूर्व इस देश के अंदर कई महत्वपूर्ण ऋषि उत्पन्न हुए, महात्मा उत्पन्न हुए। उनमें से वेद व्यास, जिन्होंने भारतीय संस्कृत को पुनः मूल्यांकन और तमाम सारे जो ग्रंथ थे जो विलुप्त हो गए थे, उन्होंने उनको फिर से आम व्यक्ति को जीवित रह, रहने के लिए और उनको संस्कारित करने के लिए पुराणों के रूप में दिया। उसी बीच में मार्कंडे ऋषि का जो उल्लेख मिलता है, उन्होंने मार्कंडे पुराण की रचना की और मार्कंडे पुराण में दुर्गा सप्तशती एक अध्याय है, जिसके माध्यम से हम दुर्गा भगवती का पूजन करते हैं। आदि शक्ति के रूप में हमारे धरती पर ये माना जाता था कि हमारा जो शरीर की संरचना है, क्षित जल पावा गगन समीर, और इनके ये पांच तत्वों से मिलकर शरीर की रचना होती है। और जब शरीर का हम त्याग करते हैं तो इन पांचों तत्वों को, जल को जल में, क्षित को क्षित में, अग्नि को अग्नि को समर्पित कर देते हैं, यानी पांचों तत्व शरीर से विलुप्त हो जाते हैं। आदि शक्ति के रूप में ऊर्जा है और ऊर्जा के को जब विभाजित किया गया तो महालक्ष्मी, महासरस्वती और महाकाली है, और उनको धीरे से जब और विभाजित किया गया तो नौ देवियां हुई। फिर अनेक देवियों के अवतरण का उल्लेख मिलता है। अब उसमें जो मूल देवी है वो पहले क्या कहती हैं? गौरा है, एक महाराज की कन्या है, लाल पाट, बहुत साधन संपन्नता से पढ़, और उनका संकल्प है कि मैं भगवान शिव से विवाह करूंगी। उसके लिए उन्होंने तपस्या की, व्रत किए, और जब भगवती गौरा को स्वीकार किया शैलपुत्री को, तो पार्वती हो गई। कहते हैं हमारे शास्त्र कि तुम संकल्प करो, हम उसे सिद्ध कर देंगे। ये गौरा का स्वयं का उदाहरण है। और इस युग में अगर कहा जाए तो कुछ सौ वर्ष पहले मीरा पैदा हुई थी। उन्होंने संकल्प कर लिया कि कृष्ण मेरा पति है, कृष्ण को मैं साक्षात प्राप्त करूंगी। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा न कोई है, जाके सर मोर मुकुट मेरो पति सोए। सारे संसार के रिश्ते तोड़ दिए, सब कुछ छोड़ दिए कृष्ण की प्राप्ति के लिए, और उन्होंने उसको प्राप्त किया। जब आप में इतना संकल्प है तो उसका संकल्प के साथ साथ व्रत, शरीर की शुद्धता के लिए व्रत बहुत आवश्यक है।
आप संकल्प लीजिए अपने रोगों से मुक्त के लिए, अपने परिवार के कलह से मुक्त के लिए, आर्थिक संपन्नता के लिए, और जो प्राप्त नहीं है उसे प्राप्त करने की इच्छा रखते हुए उसको करें। सात अक्टूबर से शारदीय नवरात्र प्रारंभ हो रहे हैं। उसका परम जो धर्म है वो है व्रत। अपनी सामर्थ्य के अनुसार व्रत करें। कुछ लोग एक दिन का व्रत करते हैं, कुछ लोग दो दिन का व्रत करते हैं, कुछ लोग पूरे नवरात्र का व्रत करते हैं, कुछ लोग तीन दिन का व्रत करते हैं। जो लोग मधुमेह के रोगी हैं, यानी डायबिटीज़ के रोगी हैं, तो उन्हें पूजा करना चाहिए, साधना करनी चाहिए, लेकिन व्रत की मैं सलाह नहीं देता हूँ। वैसे वो अपने डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं कि उसमें वो तमाम सारी चीज़ें आप खाते हैं, सिंगाड़े के आटे की पूड़ी खाते, पकौड़ी खाते हैं, जो आपको शुगर के लेवल को बढ़ाता है। आलू खाते हैं, शुगर के लेवल को बढ़ाता है। आप मखाना खाते हैं, शुगर के लेवल को बढ़ाते हैं। तो ऐसी स्थिति में वो आप बीमारियों को और आमंत्रित कर सकते हैं। तो बेहतर ही होगा कि आप साधना करें बिना व्रत के। और जो लोग सामर्थ्यवान हैं, जो लोग व्रत करते हैं, उनको व्रत करना चाहिए। व्रत के तीन अनिवार्य अंग हैं। देवी का आवाहन, आप बुलाएंगे नहीं तो कैसे आएगी माँ? तो उनको आप जब बुलाएंगे, आवाहन करेंगे, तो उसको स्थापना भी होगी। और जब स्थापना होगी, दोनों ही कार्य प्रातःकाल से ग्यारह बजे के मध्य में होना चाहिए। कई विशेष मुहूर्त हैं। अलग अलग स्वरूपों का उल्लेख किया गया ताकि आपका मन उन स्वरूपों में लगे रहे, लेकिन मूल रूप से जो बीज मंत्र है, श्रीम ह्रीम सरस्वती है स्वाहा। श्रीम में है लक्ष्मी, ह्रीम में है काली और सरस्वती तो है। तो जो मूल आदिशक्ति है, उस आदिशक्ति की उपासना का विधान है। और आपके शरीर में जो रोग हैं, प्रतिरोधात्मक क्षमता को रोकने की क्षमता होती है, कफ पित्त वायु, इनको तीनों पर वो नियंत्रण करने की क्षमता रखती है। अब इसमें तमाम भ्रांतियां लोग पाल लेते हैं। आपने घर में स्थापना की, जवारे हम बोते हैं, किसी के जवारे बड़े हो जाते हैं, बहुत बड़े हो जाते हैं, टूट कर गिर जाते हैं। तो कतई अर्थ नहीं है कि उससे किसी प्रकार की आपकी हानि होने वाली है। किसी के जवारे नहीं निकलते हैं तो इसका कतई अर्थ नहीं है कि माता आपसे नाराज है। आप जिस समय पूजन करते हैं, पूजन करते समय जो अखंड ज्योत जलती है उसमें कार्बन आने के कारण से कई बार शांत हो जाती है। आप दोबारा कार्बन निकाल करके उसको प्रज्वलित कर लें, इसमें किसी प्रकार का कोई दोष नहीं है। आप पूजन करते करते समय आपके दुपट्टे में या भगवती की श्रृंगार में जो आपने वस्त्र अर्पित किया उसमें अग्नि लग जाती है, आपकी लापरवाही से जल जाती, चुनरी जल जाती है। इसका अर्थ नहीं है कि आपके घर में किसी प्रकार का कोई संकट आता है, ये आपकी लापरवाही के कारण। कई लोगों के मन में ये होता है कि मेरे घर में बच्चा पैदा होने वाला है और किसी की मृत्यु हो गई है तो क्या करें। इसमें स्पष्ट रूप से शास्त्र ने निर्देश दिया है कि यदि आपने कलश की स्थापना कर ली है, स्थापन, और उसके बाद में किसी की मृत्यु होती है या किसी का जन्म होता है तो आप उसको लगातार कर सकते हैं और तब तक किसी प्रकार का कोई दोष नहीं है। और अगर उससे पहले, कलश स्थापना से पहले किसी प्रकार का सूतक लग जाता है, चाहे संतत उत्पत्ति के कारण से, चाहे किसी की मृत्यु के कारण से, तो आपको मूर्ति की स्थापना नहीं करनी होगी। बड़ा स्पष्ट निर्देश है। दूसरी बात ये, कई बार महिलाओं के साथ में पीरियड का समस्या होती है। अगर इसकी संभावना है तो आपको सावधानी रखनी होगी कि इस, इस अवधि में आप अपने आप को दूर करें। जो अनिवार्य हिस्सा है विसर्जन का, तो उसमें आप अपनी परंपरा के अनुसार विसर्जन का सामान्यता नियम है नवरात्रि के बाद, यानी नौ रात्रियाँ होनी चाहिए और नौ रात्रियाँ माने पंद्रह तारीख को विजयदशमी के दिन। लेकिन कई लोगों के यहाँ अष्टमी को हो जाता है, कई लोगों को नवमी को हो जाता है, जैसी आपकी परंपरा है उस परंपरा के साथ आप चलें। खाने पीने में इसमें बड़ा स्पष्ट निर्देश किया गया, गरिष्ठ पदार्थ न खाएं। आप तला फला दिन भर खा रहे हैं, सामान्य दिनों से ज़्यादा आप भोजन कर रहे हैं, ये आपके लिए कहीं से भी अच्छा नहीं है। गरिष्ठ होंगे तो जिस निरोगी काया की कल्पना लेकर के, संकल्प लेकर के आपने भगवती का व्रत किए हैं, कुछ प्राप्त करने के लिए, कुछ ज्ञान प्राप्त करने के लिए, कुछ बल प्राप्त करने के लिए और कुछ सामर्थ्य प्राप्त करने के लिए किया, उससे आप विमुख हो गए ना। आपका ध्यान तो लगा रहा कि क्या बन रहा है, हमारी रसोई के अंदर क्या क्या हो पदार्थ बन रहे हैं, उनसे ध्यान हटा करके फलाहार करिए। जिस समय आप प्रातःकाल पूजन करते हैं। पूजन करते करने के बाद भी आपको मेवे ले लेने चाहिए। मेवे में तीन प्रकार का ही उल्लेख मिलता है, बादाम, अखरोट और अंजीर। और भगवती को अर्पित करते हैं बहुत सारा प्रसाद अलग अलग दिनों में, लेकिन गर्म पानी के साथ में पाँच छः बादाम या दो तीन अखरोट या दो तीन भीगे हुए आप अंजीर को ग्रहण कर लेंगे तो उससे आपको अतिरिक्त ऊर्जा प्राप्त होगी। आपके शरीर को जो ऊर्जा की आवश्यकता है वो ऊर्जा प्राप्त हुई है और भगवती इसकी अनुमति प्राप्त देती है। उसके बाद में दो घंटे या तीन घंटे के बाद भी आप और कुछ भी फल ले सकते हैं, फल का आहार ले सकते हैं। वो फल लीजिए, जैसे आजकल पपीता बहुत अच्छा आ रहा, सेब आ रहा। सेब ये नहीं है कि आप दो तीन सेब खा लें, एक सेब को आधा सेब ले लें और उसमें थोड़ा सा पपीता मिला लें और उसके उसको प्रसाद के रूप में आप ग्रहण कर लेते हैं। फिर दो बजे ढाई बजे के बीच में फिर भी इसी प्रकार का कुछ आप ले सकती हैं। कई प्रकार की चीज़ें हैं ऐसी जिनको आप ले सकते हैं। शाम को फिर भी चार बजे के आसपास कुछ फिर ग्रहण कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका जो गरिष्ठ पदार्थ का मामला है वो बच जाता है और आप पूरी तरह से स्वस्थ होते। जब नौवें दिन नौ दिन की पूर्ति हो जाती है और दसवें दिन भगवती को विसर्जन करती हैं, तो विसर्जन करने में बड़ी सावधानी रखना चाहिए। कई लोग जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस की मूर्तियों के स्थापित करते नहीं, मिट्टी की मूर्ति की ही विधान है। मिट्टी की मूर्ति नहीं है तो आप धातु की मूर्ति ले सकते हैं। धातु की मूर्ति में सोने की भी हो सकती है, चांदी की भी हो सकती है, पीतल की भी हो सकती है, कॉपर की भी हो सकती है। ये आपके अपने सामर्थ्य के अनुसार, लेकिन विसर्जन आपको मूर्ति नौ दिन के बाद में मिट्टी की ही करनी होती है। मिट्टी की मूर्ति है और उनको विसर्जन के लिए भू ज़मीन में अगर विसर्जन करते हैं तो भी ठीक है, कुछ हित है। और जल को प्रदूषित न करें। एक स्थान पर वृक्ष के नीचे भी आप रख देते हैं तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो इस प्रकार से अगर आप व्रत करते हैं तो आपका शरीर स्वस्थ होता, मन स्वस्थ होता, आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। और आप जब किसी से बात करते हैं, किसी को प्रभावित करते हैं, तो आपकी वाणी में शक्ति आती है। और महात्मा मार्कंडे को जरूर स्मरण करिए कि उन्होंने ही दुर्गा सप्तशती की रचना की है। और जब दुर्गा सप्तशती का आप पाठ करते हैं तो मार्कंडे ऋषि को स्मरण करके ही पाठ करें। भगवती आप पर कृपाल हो, ये मेरी कामना है। तीन से और नौ अक्टूबर के बीच ये सप्ताह है। इसमें सूर्य, मंगल और बुध कन्या राशि में।
वृश्चिक में केतु के साथ शुक्र है, शनि और गुरु मकर में है, वृष में राहु है, सिंह कन्या और तुला में इस सप्ताह चंद्रमा रहेगा। ऐसी स्थिति काफी महत्वपूर्ण है। जिनकी राशि मेष है उनके लिए सप्ताह काफी महत्वपूर्ण है, लेकिन रोग और शत्रु से आपको सचेत रहने की आवश्यकता है। तीन चार को बुद्ध कौशल से किया गया कार्य संपन्न होगा, दूसरों से सहयोग लेने में सफलता मिलेगी। पाँच छः स्वास्थ्य के लिए निर्बल है, खाने पीने में विशेष रूप से ध्यान दें। और सात आठ नौ व्यावसायिक दृष्टि से, आध्यात्मिक दृष्टि से काफ़ी लाभदायी हैं। कुछ नए करने की प्रवृत्ति अगर है तो इस कालखंड में कर सकते हैं, सफलता मिलेगी। जिनकी राशि वृष है उनके लिए सप्ताह सुखद होगा। चल या अचल संपत्ति के मामले में भी सफलता मिलेगी। पारिवारिक जीवन सुखमय होगा। आर्थिक मामलों में भी सफलता मिलेगी। बुद्ध कौशल से किया गया कार्य संपन्न होगा। दूसरे से सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा। तीन चार को रिश्तों में मजबूती आएगी, पारिवारिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, धन यश कीर्ति में वृद्धि होगी। पाँच छः आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण तिथियां हैं। शिक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में लाभ मिल सकता है, संतान के दायित्व की पूर्ति हो सकती है, व्यवसायिक प्रयास फली हो सकती है। सात आठ नौ थोड़ा सा स्वास्थ्य के लिए निर्बल है, स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। ऐसा कुछ न करें जिससे विरोधी सक्रिय हो जाए। जिनकी मिथुन राशि है बुध वक्री है, इसलिए स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है और मंगल अस्त है, तो जिस कारण से गंभीरता तो कुछ नहीं है, लेकिन लापरवाही काफ़ी कष्टदायी हो सकती है। आपको सचेत रहने की आवश्यकता है, खासतौर से खाने पीने के मामले में। तीन चार को किया गया पुरुषार्थ सार्थक होगा, दूसरे से सहयोग लेने में भी सफलता मिलेगी। और पाँच छः को कुछ पारिवारिक समस्याएं रह सकती हैं, पारिवारिक कार्यों में व्यस्त हो सकते हैं। सात आठ नौ को बुद्ध कौशल से किया गया कार्य संपन्न होगा, रिश्तों में मजबूती होगी, व्यवसायिक प्रयास फलीभूत, शासन सत्ता से भी लाभ मिल सकता है। जिनकी राशि कर्क है उनके लिए भी ये सप्ताह काफ़ी लाभदायी, उत्साहवर्धक है। कुछ नया करने की प्रवृत्ति आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। सृजनात्मक कार्य, रचनात्मक कार्य की दिशा में, आध्यात्मिक मामलों में, देव दर्शन के मामले में आपको सफलता मिल सकती है। आपके लिए तीन चार को आर्थिक मामलों में सुधार होगा, रिश्तों में भी मजबूती आएगी और पाँच छः को किया गया पुरुषार्थ सार्थक होगा। उपहार, सम्मान, मैत्री संबंधों में भी प्रगाढ़ता आ सकती है। सात आठ नौ को पारिवारिक कार्य में सफलता मिलेगी, धार्मिक, सांस्कृतिक, आध्यात्मिक मामलों में भी सफलता मिलेगी। जिनकी राशि सिंह है, व्यवसायिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। किसी पुराने मित्र से या रिश्तेदार से भेंट हो सकती है। उपहार सम्मान में वृद्धि होगी। वाहन चलाते समय जरूर सावधानी रखने की आवश्यकता है। आपके लिए तीन चार भावुकतापूर्ण तिथियां हैं, स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें, आर्थिक मामलों में जोखिम न उठाएं। पाँच छः को आर्थिक लाभ मिलेगा, धन यश कीर्ति में लाभ मिलेगा, शासन सत्ता का सहयोग मिलेगा। सात आठ नौ को किया गया पुरुषार्थ सार्थक होगा, धार्मिक, आर्थिक इन मामलों में सफलता मिलेगा। खान पान में विशेष रूप से सचेत रहने की आवश्यकता है। जिनकी कन्या राशि है, बुध के वक्री होने के कारण से आपको स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। आर्थिक पक्ष भी मजबूत होगा, व्यावसायिक मामलों में व्यस्तता बढ़ेगी, थोड़ा सा आलस और प्रमाद की स्थिति बढ़ जाएगी, आर्थिक तनाव भी रहेगा, लेकिन रास्ते बनेंगे। तीन चार तनावपूर्ण तिथियां हैं, स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है, व्यर्थ की उलझनें रहेंगी। और पाँच छः को व्यवसायिक प्रयास सार्थक होगा, यश कीर्ति में वृद्धि होगी। सात आठ नौ को धन, यश, पद, प्रतिष्ठा, स्थानांतरण, विभागीय परिवर्तन, नए कार्य की दिशा में लाभ मिल सकता है, देव दर्शन हो सकते हैं। जिनकी तुला राशि है, परिजन भेंट होगा, रिश्तों में मजबूती आएगी, उपहार या सम्मान में वृद्धि होगी, कोई नए कार्य करने की जो आकांक्षा उस दिशा में सफलता मिलेगी। आपके लिए तीन चार काफ़ी महत्वपूर्ण तिथियां हैं। लिए गए निर्णय पर अडिग रहें, स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें, लेकिन पाँच छः कुल मिलाकर के कष्टदायी हो सकती हैं। धन व्यय हो सकता है, साई खर्च से बचना होगा, जोखिम भरा कार्य न करें। सात आठ नौ को रिश्तों में मजबूती आएगी, परिजन भेंट हो सकती है, उपहार सम्मान में वृद्धि होगी। जिनकी राशि वृश्चिक है, आपकी राशि पर शुक्र और केतु की युति होगी। थोड़ा सा भावुकता पर नियंत्रण रखें, कहीं किसी मामले में भावुकता के कारण से अपयश, तनाव मिल सकता है, उनसे जरूर बचें।
और अगर आप साधना करते हैं तो साधना के लिए शारदीय नवरात्र है, उत्तम है, उस दिशा में प्रयास करें। आपके लिए तीन चार शासन सत्ता से सहयोग मिल सकता है, पिता से सहयोग मिल सकता है, बड़े अधिकारी से सहयोग मिल सकता है। पाँच छः कुछ व्यवधान वाली तिथियां हैं, स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। और सात आठ नौ को स्वास्थ्य के भी प्रति सचेत रहें, व्यस्तता में इतने व्यस्त न हो कि कई आवश्यक कार्य छूट जाए या फालतू कार्यों में न लगे। जिनकी राशि धनु है, पारिवारिक दृष्टि से काफ़ी लाभदायी होगा। शनि और गुरु की युति आपके लिए उत्तम है। स्थानांतरण, विभागीय परिवर्तन, किसी अन्य प्रकार का व्यावसायिक लाभ हो सकता है। कोई नया कार्य आप प्रारंभ करने जा सकते हैं तो उस दिशा में भी सफलता मिलेगी। आपके लिए तीन चार व्यस्तता की है। पिता या धर्मगुरु के से सहयोग मिल सकता है। पाँच छः को शासन सत्ता से सहयोग मिलने में सहायक होगा और सात आठ नौ को आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, गृह उपयोगी वस्तुओं में वृद्धि होगी, पारिवारिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। जिनकी मकर राशि है उन्हें स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। कुछ पारिवारिक समस्याएं भी रहेंगी, कुछ आर्थिक तनाव भी रहेंगी, लेकिन स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहेंगे क्योंकि बृहस्पति और शनि की युति आपकी राशि पर ही है। ये कहीं ना कहीं आपको मन को तनाव देगी और मन के तनाव से स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। खान पान में विशेष रूप से सचेत रहने की आवश्यकता है। आपके लिए तीन चार ठीक नहीं है। जीवन साथी से या व्यवसाय के कारण से या किसी अन्य कारण से मन अशांत रहेगा, लेकिन पाँच छः अच्छी है। पिता या धर्मगुरु का सहयोग मिलेगा, व्यवसायिक प्रयास सार्थक होगा। सात आठ नौ को आध्यात्मिक मामलों में सफलता मिलेगी, धन यश कीर्ति में वृद्धि होगी, व्यवसायिक योजना फलीभूत होगा, रिश्तों में मजबूती आएगी। जिनकी कुंभ राशि है उनके लिए ये सप्ताह काफ़ी महत्वपूर्ण है, लेकिन आपके लिए आठवें काफ़ी कष्टदायी स्थिति है। सूर्य भी है, बुध भी है और मंगल भी है, तो स्वास्थ्य के प्रति उदासीन न रहें। बेहतर स्थितियां बनेंगी, बेहतर अवसर प्राप्त होंगे, व्यवसायिक मामलों में सफलता मिलेगी, लेकिन अधीनस्थ कर्मचारी से आपको क्लेश मिल सकता है। आपको अपना निर्णय स्ट्रांग लेना चाहिए, मजबूत लेना चाहिए और उस पर अडग रहना चाहिए। तीन चार को व्यवसायिक प्रतिष्ठा बढ़ सकती है, आर्थिक पक्ष मामलों में लाभ मिल सकता है, लेकिन पाँच छः ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के लिए निर्बल है, मन शांत हो सकता। सात आठ नौ को व्यवसायिक प्रयास फलीभूत होगा, रिश्तों में मजबूती आएगी, पारिवारिक जीवन सुखमय होगा। जिनकी मीन राशि है जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। कुछ नए करने की प्रवृत्ति है, उसमें आपको लाभ मिलेगा। पिता या संबंधित अधिकारी का भी सहयोग रहेगा। व्यवसायिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। तीन चार तनावपूर्ण तिथियां हैं, थोड़ा सा मन अशांत रहेगा, लेकिन पाँच छः को धन यश कीर्ति में वृद्धि होगी। शासन सत्ता से भी सहयोग मिलेगा और सात आठ नौ को धार्मिक मामलों में लाभ मिलेगा। कुछ नया लाभ मिल सकता है, लेकिन शाही खर्च से बचना होगा। आप सबको शारदीय नवरात्र की शुभकामनाएं। भगवती आप पर कृपा करें। श्रीं ह्रीं सरस्वते स्वाहा।
तो हम उम्मीद करते हैं कि नवरात्रि पर ये जानकारियां आपको पसंद आई होंगी और आप इन जानकारियों का लाभ जरूर उठाएंगे। आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार।